Hi there, welcome to the Urdu tenthies. तो Class 10 में Urdu Grammar जिन लोगों का भी course A है ना, उसके लिए ये One Shot वाली वीडियो है, क्योंकि बहुत ही ज्यादा मैं कमेंट देख रहा था, मुझे पर्सनली डीएम भी इंस्टाग्राम पे सब कर रहे थे कि भैया प्लीज course A के लिए एक One Shot Grammar के लिए आओ। तो फिर मैं देखा, तो फिर आज सोचा कि चलो इसके ऊपर भी वीडियो बना दी जाए। तो Class 10 के इस बार के जो सिलेबस है सबसे पहले वो जानते हैं कि क्या है। तो सबसे पहले grammar है ना, वो हमारा 20 मार्क्स का आने वाला है। तो उसमें है ना सबसे पहले जो 5 नंबर का Fail के बारे में पूछेगा, और Fail में भी क्या क्या, Fail lazim, Fail mutaaddi, Fail murakkab, Fail naqis, Fail मारूफ, Fail majhool, Fail माजी, Fail हाल, Fail मुस्तकबिल, मतलब इतना तरह का 9 तरह का Fail पूछा जाएगा, समझ रहे हो? Fail lazim, Fail mutaaddi, Fail murakkab. तो चलो आज हम लोग इसको पूरा अच्छे से देख लेंगे। उसके नेक्स्ट तुम देखो यहाँ पे क्या पूछा जाएगा, तो Tashbeeh के बारे में पूछा जाएगा, इस्तिआरा क्या होता है वो पूछा जाएगा, किनाया, उसके बाद से सनद तज़ाद, Husn taleel, Talmeeh, ये सारा कुछ पूछा जाएगा। ये सब हम लोग अच्छे से पढ़ लेंगे। उसके बाद मुहावरे जो होता है ना, मुहावरे वो तो ईजी है, मुहावरे जुमले वाला वही पूछा जाएगा। उसके बाद ramooz okaf जो हमारा पंक्चुएशन वाला होता है ना, कोलन, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, जो फुल स्टॉप लगाते हैं, वो सब जो होता है ना, वो सब ramooz e auqaf होता है, ठीक। उसके बाद शायरी इस्तिलाहात, यानी जो पोएटिक डिवाइसेस होता है ना, जैसे कि मिसरा किसे कहते हैं, शेर किसे कहते हैं, बंद, Qafiya, Radeef, Matla, Maqta, हुस्न Matla, सब कुछ आज हम लोग स्टार्ट टू एंड अच्छे से एकदम देख लेंगे। तो इस वीडियो में बने रहो और अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर देना अगर उससे भी नहीं पता है, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो हम लोग अब बिना वक्त ज़ाया किए हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं Fail से। तो Fail क्या है? वर्ब। जो वर्ब जो तुम इंग्लिश में जानते हो ना, doing work is called verb वाला, हाँ एक्शन को वर्ब कहते हैं, हाँ बिल्कुल वही चीज है वर्ब। उसका डेफिनेशन क्या है वो देखते हैं। वो कलीमा है जिसे किसी काम का करना या होना जाहिर हो, जैसे तालिब इल्म किताब पढ़ रहा है, बच्चे खेलेंगे, फातिमा यहाँ आई, इन जुमले में पढ़, पढ़ना, खेल, खेलना, आई, आना, ये सब Fail है। ये सब कुछ ना कुछ एक्शन परफॉर्म हो रहा है, जो हमारा ऑक्सिलरी वर्ब होता है ना, एक्शन परफॉर्म होता है, हाँ उसी को Fail बोलते हैं, ठीक। तो अब हम लोग Fail, file, मफूल, देखो ये चीज को है ना समझना बहुत ही जरूरी है कि Fail, file और मफूल क्या होता है, क्योंकि सारा कुछ का डेफिनेशन में है ना तुम्हें मफूल, फाइल इस टाइप का वर्ड आएगा और तुम्हें लगेगा कि Fail का ही कुछ होगा जमा या फिर कोई सिंगुलर फॉर्म होगा मफूल वगैरह नहीं। देखो चलो समझते क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं Fail. Fail तो मैं बताया ना, वो कलमा जिसमें किसी काम का होना जाहिर हो तो उसे Fail कहते हैं, जो एक्शन होता है ना, जैसे अली ने खत लिखा तो इसमें एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है, लिखा, तो इसमें हम लोग लिखा को हाईलाइट कर दिया। अब देखो फाइल, फाइल क्या है, काम करने वाले शख्स को फाइल कहते हैं, काम करने वाले शख्स को फाइल कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो अली ने खत लिखा, वही सेम सेंटेंस है, लेकिन इसमें काम करने वाला शख्स कौन है, तो अली है। तो यहाँ पे क्या होगा, अली हमारा फाइल हो जाएगा। देखो जो भी बंदा जो काम कर रहा होगा ना उसे फाइल कहते हैं। अब मफूल फिर किसे कहते हैं, जिस चीज या शख्स पर काम का असर पड़े वो मफूल कहलाता है। क्या मतलब, जैसे अली ने खत लिखा, सेम सेंटेंस है, तो इस पे काम का असर किस पे पड़ रहा है, एक्शन किस चीज पे परफॉर्म हो रहा है, तो मतलब खत लिखने पे हो रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, मफूल क्या होगा हमारा, खत होगा मफूल। जैसे अगर यहाँ पे होता अली ने क्रिकेट खेला तो हमारा मफूल क्या हो जाता, क्रिकेट हो जाता। यहीं पे अली ने अगर फुटबॉल खेला तो यहाँ पे फुटबॉल हमारा मफूल हो जाता। तो एक बार क्विक रिवीजन करते हैं, Fail किसको बोले, जो भी एक्शन परफॉर्म हो रहा है उसे Fail बोलते हैं। जैसे अली ने खत लिखा, मैं लिखा हमारा फेल है, ठीक। और फाइल क्या हुआ, फाइल जो बंदा जो इसमें अली जो है ना वो फाइल हुआ, ठीक। उसके बाद हम मफूल क्या हुआ, तो खत लिखा हुआ तो खत हमारा मफूल हो गया। फेल फाइल मफूल मेरे ख्याल से तुम्हारा पूरा क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ये क्लियर होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि फेल फाइल मफूल का फर्क क्या है। तो अब हम लोग है ना फेल हाल, फेल माजी, फेल मुस्तकबिल, फेल मारूफ, फेल मजहूल, Fail murakkab, फेल नाकिस और Fail lazim, इतना तरह का चीज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हाल और माजी मुस्तकबिल का मतलब तुम्हें पता होगा, जैसे कि जानते हैं कि जमाने तीन है। जमाना क्या हुआ, जैसा टाइम लाइन होता है ना, कोई भी काम बीते हुए वक्त में हो चुका होगा या कोई काम चल रहा होगा, लाइक तुम वीडियो देख रहे हो तो ये अभी काम चल रहा है, तुम एग्जाम जाके दोगे तो ये काम क्या है, फ्यूचर का है। तो जमाने तीन है, तो ये जमाने तीन है क्या क्या, जमाना माजी हो गया जो काम बीते हुए जमाने को हुआ, जमाना हाल क्या हुआ, ये जो तुम अभी प्रेजेंट हुआ ना, जो तुम मौजूदा जमाने में ये वीडियो देख रहे हो। जमाना मुस्तकबिल क्या हुआ, जो तुम फ्यूचर में जाके कोई काम करोगे तो उसे जमाना मुस्तकबिल बोलते हैं। तो उसी तरह से फेल माजी क्या होगा, जो कोई बीते हुए कल में कोई काम परफॉर्म हुआ होगा तो उसे माजी बोलेंगे, फेल माजी बोलेंगे, मतलब फेल मतलब हो गया एक्शन और माजी हो गया मतलब पास्ट हो गया, ठीक। तो वो काम फेल जो गुजरे हुए जमाने में किया गया हो, जैसे इनाया राजस्थान जा चुकी है, तो यहाँ पे क्या हुआ, राजस्थान जा चुकी है, वो एक्शन पास्ट में परफॉर्म हो चुका है। जैसे कि मैंने खत लिखा था, तो मैंने खत लिखा था, मैंने पास्ट में कोई एक एक्शन परफॉर्म किया था, वो पढ़ रहा था, तो मतलब कि पास्ट में वो पढ़ रहा था, ठीक। अब फेल हाल क्या हुआ, तो ये मौजूदा जमाने में प्रेजेंट का हुआ, वो फेल जो मौजूदा जमाने में किया जा रहा हो, जैसे आदिल लिख रहा है, लड़कियां खेल रही है, तो इस तरह का चीज क्या हुआ कि हमारे सामने में जो चीज हो रहा है, तुम ये वीडियो देख रहे हो, ये सब फेल हाल हुआ, ठीक। तो फेल मुस्तकबिल क्या हुआ, वो फेल जो आने वाले जमाने में किया गया, मुस्तकबिल यानी फ्यूचर, तुम समझ में आया रहा होगा। तो मसलन हम जाएंगे, ट्रेन आएगी, अफान कल कश्मीर जाएगा, तो अफान कल कश्मीर जाएगा, ये फ्यूचर की बात है, लेकिन फ्यूचर में कोई एक्शन परफॉर्म करने वाला है तो उसे फेल मुस्तकबिल बोलेंगे। तो अब हम लोग देखते हैं फेल मारूफ और फेल मजहूल क्या होता है। देखो फेल मारूफ वेल नोन होता है और फेल मजहूल इनएफिशिएंट होता है। वेल नोन, इनएफिशिएंट, ये सब क्या बोल रहे हो, तो फेल मारूफ होता क्या है वो बताओ सीधा। तो फेल मारूफ वो फेल जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो। जैसे क्या हुआ, वो फेल है जिसका फाइल काम करने वाला मालूम है, जैसे अहमद खाना खा रहा है, जैनब पढ़ रही है, अली क्रिकेट खेल रहा है, तो इसमें कौन, अहमद खाना खा रहा है, तो हमें फाइल यानी बंदे का नाम मालूम है ना, फाइल जैसे अली जो था ना, हाँ, तो फाइल का नाम मालूम चल रहा है, अहमद खाना खा रहा है, जैनब पढ़ रही है, अली क्रिकेट, तो इसमें क्या है, वो फेल जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो, काम करने वाला हमें पता चल रहा है कि जैनब पढ़ रही है, अली क्रिकेट खेल रहा है। अब इसी में अगर काम करने वाला हमारा मालूम नहीं होगा तो वो क्या हो जाएगा, फेल मजहूल हो जाएगा। वो फेल जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम ना हो, जैसे कपड़ा धुल गया, खाना पक गया, देखो कुछ तो एक्शन परफॉर्म हुआ, कपड़ा तो धुल गया, खाना पक गया, कुछ एक्शन तो परफॉर्म हुआ, लेकिन हमें पता चल रहा है कि कपड़ा कौन धोया, अहमद धोया, अली धोया, खाना कौन बनाया, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसमें फाइल मालूम नहीं है, तो ये फेल मजहूल होगा, ठीक। तो अब हम लोग बढ़ते हैं Fail murakkab, Fail lazim, फेल नाकिस और फेल मुताद्दी, इसे क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, ये देखो यहां तक तो बहुत सही चल रही है गाड़ी। अब यहाँ पे से ना तुम्हारा थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होगा, तो यहाँ पे तुम और ज्यादा अटेंटिव होकर ये वीडियो देखना स्टार्ट करो। तो अब हम लोग सीधा देखते हैं।
Fail murakkab किसे कहते हैं? तो जुमला में जब एक से ज्यादा Fail का इस्तेमाल किया जाता है तो उससे मुरक्कब Fail कहते हैं। जैसे एक से ज्यादा Fail का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एग्जांपल देखो, जैसे इरफान बड़े एतमाद से पढ़ता रहा, तो देखो पढ़ना एक एक्शन हुआ ना, अब रहा जैसे कोई आ रहा है तो इसमें भी क्या रहा एक एक्शन परफॉर्म हो रहा है ना, तो पढ़ता एक एक्शन हुआ, रहा दूसरा एक्शन हुआ, तो इसमें दो दो Fail हो गया ना। जैसे जुमले में एक से ज्यादा Fail का इस्तेमाल किया जाता है तो उससे मुरक्कब Fail कहते हैं। जैसे एक और सेंटेंस देखो, असलम मुझसे नाहक लड़ पड़ा, तो लड़ पड़ा, जैसे अगर यहीं पे अगर रहता असलम मुझसे नाहक लड़ा, तो लड़ा एक एक्शन रहता, लेकिन लड़ पड़ा दो दो तुम्हारा Fail यहाँ पे यूज हो रहा है, तो उसे क्या कहेंगे, दो दो Fail जब एक सेंटेंस में यूज होगा तो Fail murakkab कहेंगे, ठीक। अब जैसे Fail lazim क्या होगा, तो वह Fail जिसमें Fail फ़ाइल तो मौजूद हो पर मफूल ना पाया जाए। देखो Fail lazim से बहुत मरतबा क्वेश्चन आता है, इसलिए Fail lazim समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। फे, वो Fail जिसमें Fail फ़ाइल तो मौजूद हो, Fail और फ़ाइल मौजूद हो, मतलब कि एक्शन तो मौजूद हो और बंदा का नाम भी मौजूद हो, लेकिन मफूल, जैसे वो था ना अली ने खत लिखा, तो इसमें क्या लिखा, जैसे अली ने लिखा ऐसा होगा, लेकिन खत इसमें से गायब रहेगा, तो इसमें मफूल ना पाया जाए उसे Fail lazim कहते हैं। जैसे क्या, दानिश गया, हसन बोला, अली आया, तो इसमें क्या, जैसे दानिश क्या हुआ, फ़ाइल हो गया, बंदे का नाम हुआ, अब गया, गया तो कोई एक्शन परफॉर्म हुआ, Fail हुआ, तो इसकी पहचान क्या है, इसको आइडेंटिफाई कैसे करोगे अगर Fail lazim आ जाएगा, तो यहाँ पे कुछ पता ही नहीं चल रहा है, दानिश गया, दानिश लिखा, तो यहाँ पे का मफूल गायब रहेगा ना, तो उससे क्या कहेंगे, Fail lazim कहेंगे। मफूल गायब मतलब Fail lazim। अब इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं Fail naqis की तरफ। तो Fail naqis क्या हुआ, वो Fail जिससे किसी काम का दूसरे पर कोई असर ना पड़े उसे Fail naqis कहते हैं। वो Fail जिसका किसी दूसरे पर कोई असर ना पड़े उसे Fail naqis कहते हैं, Fail naqis कहते हैं। क्या, जैसे कि एक एग्जांपल देखो, नौयान कुछ सावला हो गया है। देखो नौयान है ना मेरा one of my favourite villain हमेशा का, तो नौयान क्या है, क्या है तुम्हें पता होगा। तो नौयान कुछ सावला हो गया है, तो इसमें देखो कोई और पे असर पड़ रहा है, हम नौयान की ही बात कर रहे हैं और कुछ सावला हो गया, तो यहाँ पे कुछ एक्शन परफॉर्म हुआ ना, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये नौयान की ही बात चल रही है, कोई और वो Fail जिसका किसी दूसरे पर कोई असर ना हो, किसी दूसरे पर कोई असर नहीं हो। जैसे कि सेकंड सेंटेंस देखते हो, अहमद बीमार है, तो इसमें कोई और का हम यूज किए, सिर्फ अहमद के ही बारे में, उसी के बारे में हम लोग Fail पूरा बता रहे हैं। जैसे नेक्स्ट सेंटेंस देख लो, शिबरा कमजोर है। अब शिबरा को एक पाकिस्तानी ड्रामा चल रहा है, उसमें नाम है एक का, जैसे कि शिबरा कमजोर है या शिबरा तंदुरुस्त है, तो इसमें हम लोग क्या उसी के बारे में बात कर रहे हैं ना, कोई और चीज पे तो हम लोग कोई और चीज का सहारा तो नहीं ले रहे हैं, सिर्फ उसी के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसीलिए इसको Fail naqis कहेंगे, ठीक। तो अब हम लोग Fail mutaaddi बढ़ते हैं। अगर नहीं समझ में आया Fail naqis तो एक बार पीछे करके देखोगे ना, समझ में आ जाएगा। Fail mutaaddi क्या है, वो Fail जिसमें Fail फ़ाइल के साथ मफूल भी पाया जाए। देखो ये पूरा कंप्लीट Fail है, जिससे कि इसमें पूरा तुमको कंप्लीट पता चलेगा, मफूल भी पाया जाए उसे Fail mutaaddi कहते हैं। जैसे क्या, जैद ने खत लिखा, तो इसमें पूरा जैद फ़ाइल भी आया, खत मफूल भी आया, लिखा में Fail भी आ गया। जैसे मदिया ने नॉवेल लिखी, तो यहाँ पे पूरा मदिया मतलब कि फ़ाइल भी आ गया, नॉवेल हमारा मफूल भी आ गया, लिखी में हमारा Fail भी आ गया। जैसे रेहान ने बर्तन चुराया, तो यहाँ पे भी सारा कुछ आ गया, फ़ाइल मफूल Fail सब आ गया, तो इसे Fail mutaaddi कहते हैं। इसी के साथ जो तुम्हारा Fail वाला जो टॉपिक था वो अब कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ रहे हैं। ये भी फाइव मार्क्स का वेटेज रखता है।
इल्म बयान और इल्म बदी की तरफ, जो हमारा Tashbeeh वगैरह के बारे में पता है ना, उसी के बारे में। तो Tashbeeh किसे कहते हैं, ये जैसे किसी एक चीज को दूसरी चीज के मानिंद बताना Tashbeeh कहलाता है। किसी एक चीज को ना दूसरी चीज के जैसा बताना वो Tashbeeh कहलाता है। जैसे क्या कि ये देखो एक मीर तकी मीर का एक शेर है, नाजुकी उसकी लब की क्या कहें, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो कोई जैसे कि अपने महबूबा के बारे में, उनके लब के बारे में, लब यानी क्या हुआ, होठ हुआ, लिप जो होता है ना, हाँ, तो नाजुकी उनकी लब की क्या कहें, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो इनको रोज पेटल से है ना, उनके लिप को Tashbeeh दी गई है रोज पेटल से, तो पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो इसमें क्या उसके जैसा बताया गया, मतलब कोई और चीज से ना उसके जैसा बताया गया है। जैसे गजल के शेर में होठों को गुलाब की पंखुड़ी जैसा बताया गया, उसे Tashbeeh कहती है। जैसे किसी और चीज को उसके जैसा बताया जाता है ना, उसे Tashbeeh कहते हैं। ठीक, मैं इतना ज्यादा जैसा जैसा पे क्यों इतना ज्यादा प्रेशर डाल रहा हूं, क्योंकि जैसा बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे एक तुम्हें कंफ्यूजन फिर क्रिएट होने लगेगा। ठीक, जैसे कि Talmeeh किसे कहते हैं, तो Talmeeh क्या है, Talmeeh से मुराद शेर या कलाम में किसी मशहूर किस्से, वाक़या, किरदार, शख्सियत या मजहबी रिवायत की तरफ इशारा करना होता है। जैसे क्या हुआ, Talmeeh, देखो Talmeeh में है ना, शायर कोई शेर में है ना एक ऐसा कोई एक वर्ड इस्तेमाल कर लेंगे ना, कोई ऐसा चीज कि जिससे ना कोई पुराना किस्सा या पुरानी कोई मजहबी किस्सा कोई या फिर कोई इस टाइप का है ना पुरानी स्टोरी उससे पूरे उस वर्ड से लिंक रहेगी। जैसे कि एग्जाम्पल देख लो, क्या है, क्या वो नमरूद की खुदाई थी, बंदगी में मेरा भला ना हुआ। तो नमरूद, देखो यहाँ पे वर्ड नमरूद आया, तुम्हें तो पता होगा नमरूद एक मजहबी किस्सा है, नमरूद, शद्दाद, हामान, ये सब बुरे बादशाह गुजरे हैं, तो इनके बारे में एक मजहबी किस्सा है। तो इस वर्ड में अगर हम लोग नमरूद यूज कर लिए तो हमें समझ में आ गया ना कि हाँ कोई एक बुरे आदमी की बात हो रही है, इस टाइप का कुछ हमारा दिमाग में क्लियर हो गया ना। इस चीज को Talmeeh कहते हैं, जिसके पीछे एक लंबी सी कहानी जुड़ी रहेगी ना, बट वो मशहूर होनी चाहिए, मतलब कि पढ़ने वाला समझ जाएगी हाँ ये कोई मशहूर कहानी की बात हो रही है। जैसे नमरूद। जैसे दूसरा एक शेर देखते हैं, हो उम्र खिज्र भी तो कहीं ना ये वक्त मर, हम क्या रहे यहाँ अभी आए अभी चले। तो यहाँ पे उम्र खिज्र, तो खिज्र अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हें पता ही होगा, हाँ, खिज्र अलैहिस्सलाम जो जिनकी उम्र के बारे में बताया जाता है कि वो अभी भी जिंदा है और वो इमॉर्टल टाइप से है। उम्र खिज्र से हमें क्या एक मजहबी किस्सा के बारे में पता चल गया ना। तो एक छोटे से वर्ड से है ना, एक शायरी में एक छोटे सा वर्ड इंप्लीमेंट करते हैं और उस वर्ड से है ना वो पूरा एक लंबा चौड़ा किस्सा जुड़ा रहता है और वो मशहूर होता है ना, उसे Talmeeh कहते हैं। तो उसकी आइडेंटिफिकेशन क्या है, Talmeeh. जैसे कहीं पे भी नमरूद, हामान, फिरौन, खिज्र इस टाइप का वर्ड रहेगा ना शेर में, तो सीधा आंख बंद करके Talmeeh लगा देना, ठीक। और इस बार है ना सैंपल पेपर में 2024 में क्वेश्चन भी आया है Talmeeh से और ऐसा ही करके कुछ आया है, तो वो भी हम लोग आज लास्ट में डिस्कस करेंगे। सनत तजाद किसे कहते हैं? तो सनत तजाद किसे कहते हैं? जब शायर अपने शेर में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करे जो एक दूसरे की ज़द हो। ज़द क्या? मुतजाद हो, मतलब क्या? अपोजिट, एंटोनियम वर्ड्स हो। जैसे क्या, जैसे एग्जांपल के तौर पे एक शेर देखते हैं, उसे फिक्र किया सजा और जजा की तेरी, आरज़ू जिसने सुबह मसा की, तो सुबह मसा की, देखो सुबह मतलब हो गया मॉर्निंग हो गया, ठीक, और मसा मतलब हो गया क्या, शाम को बोलते हैं, ठीक, इवनिंग को बोलते हैं। तो यहाँ पे जस्ट अपोजिट वर्ड का यूज किया ना, एकदम सुबह मसा की ऐसे करके, तो जिस वर्ड जिस शेर में है ना इस टाइप का वो रहेगा ना जस्ट अपोजिट वाला, तो उसे क्या कहते हैं, सनत तजाद यहाँ पे यूज हुआ। इस शेर में सुबह मसा, मसा मतलब शाम हो गया, सुबह मतलब मॉर्निंग हो गया, में मानवी तजाद है, मतलब कि जस्ट एक दूसरे के अपोजिट वर्ड यूज हुआ है, उसे सनत तजाद कहते हैं, ठीक। Husn taleel किसे कहते हैं? Husn taleel किसे कहते हैं? किसी चीज की खूबसूरत शायराना वजह बयान करना जो इसकी असल वजह ना हो, लेकिन उस वजह से शेर के मानों में हुस्न पैदा हो जाए, उसे हुस्न तालील कहते हैं। तो क्या मतलब हुआ इस बात का? जैसे कि एग्जांपल देखो, अब जो पत्थर है आदमी था कभी उसने, अब जो पत्थर है आदमी था कभी, उसको कहते हैं इंतजार मियां। तो इसका मतलब क्या हुआ? इंतजार में है ना आदमी खड़ा खड़ा पत्थर हो गया। तो ये असल में तो कोई आदमी पत्थर नहीं ना बन गया, लेकिन वो इंतजार में ऐसा बोला जाता है ना यार खड़े खड़े एकदम जिस्म पत्थर जैसा हो गया। तो इसी चीज को हम लोग शेर में यूज कर लीजिए। जैसे क्या, अभी जो पत्थर है आदमी था कभी, अभी जो पत्थर है आदमी था कभी, इसको कहते हैं इंतजार में। तो ये इंसान असल में तो पत्थर नहीं ना बन गया, लेकिन इसको शेर की खूबसूरती हुस्न बढ़ाने के लिए जो यूज कर दिए ना ऐसा वर्ड को, तो इसी चीज को हुस्न तालील कहते हैं। तो ये रहेगा, मतलब फिक्शनल बात रहेगी लेकिन उसका सेंस निकलेगा। तो वो एक्चुअल में ऐसा नहीं होगा, लेकिन उस बात को है ना खूबसूरती बढ़ा देगा उस शेर की, तो इसे हुस्न तालील कहते हैं। तो किनाया किसे कहते हैं? देखो किनाया अरबी जबान का लफ्ज है। किनाया का मानी है पोशीदा बात कहना या इशारे में बात कहना। क्या मतलब? जैसे अशफाक बड़ा खानदानी आदमी है, तो खानदानी आदमी से क्या मतलब कि वो मतलब कि बड़ा शरीफ शराफ आदमी, अच्छे फैमिली से बिलोंग करता, अच्छा आदमी है। इसका मतलब अगर निकाले जाओगे तो क्या निकलेगा? अशफाक बड़ा खानदानी आदमी है, मतलब कि वो हमारे खानदान का आदमी है, ऐसा कोई थोड़ी होगा। जैसे एक सफेद पोश इंसान किसी के आगे हाथ नहीं फैलाएगा, तो एक सफेद पोश क्या हम लोग मतलब कि एक गोरे चिट्टे हर तरह से व्हाइट व्हाइट पहना रहेगा उस चीज को बोल रहे हैं क्या? एक सफेद पोश मतलब कि शरीफ शराफ आदमी जो अच्छा लीगल वर्क करता हो, जैसे कोई बोलते हैं ना व्हाइट कॉलर पर्सन, तो व्हाइट कॉलर क्या, वो हमेशा व्हाइट कॉलर लेकर घूमता रहता है, मतलब कि उसका छवि को बताया जाता है, कि उसके कैरेक्टरिस्टिक को बताया जाता है, उसका कैरेक्टर कैसा है। तो इसी चीज को ना बड़ा खानदानी आदमी है यार, तो इसमें खानदान का यूज नहीं हो रहा, इसका मतलब कि उसकी अच्छाई बताई जा रही है, अशफाक बड़ा खानदानी आदमी, तो इसी चीज को है ना किनाया कहते हैं। उसके बाद क्या, इस्तिआरा किसे कहते हैं? जब कोई लफ्ज या कोई चीज अपने हकीकी मानी के बजाय मिजाजी मानी में इस्तेमाल की जाती है तो इसे इस्तिआरा कहते हैं। जैसे क्या, जैसे कि अली तो शेर है, देखो Tashbeeh में क्या बताया था, उसके जैसा बताया जाता है, इसीलिए मैं जैसा पे बहुत ज्यादा प्रेशर डाल रहा था। जैसे कि लब को Tashbeeh दी जा रही थी, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, तो वहां पे लब को एक तरह से उसके जैसा बताया जाता, लेकिन यहाँ पे क्या जैसा वैसा नहीं, सीधा अली तो शेर है। जैसे माँ ने कहा मेरा चांद आ रहा है, तो माँ ने क्या कहा, तुम्हें समझ में आ रहा होगा, माँ ने कहा मेरा बेटा आ रहा है, तो सीधा मेरा चांद सा बेटा के बजाय सीधा मेरा कह दिया मेरा चांद आ रहा है, तो यहाँ पे सीधा ऐसा वर्ड यूज हो जाना है जहाँ पे चांद सा इस टाइप का नहीं यूज हो, तो उसे सीधा इस्तिआरा कहते हैं। तो Tashbeeh और इस्तिआरा में ना एकदम थिन लाइन डिफरेंस है, इसलिए एक बार समझ लेना। कोई चीज से अगर हम लोग मुतशाबिहत करते हैं तो उसे Tashbeeh कहते हैं, और यहाँ पे कोई मुतशाबिहत नहीं, सीधा अली तो शेर है, तो यहाँ पे शेर जैसा यहाँ पे नहीं बोले शेर सा बेटा, तो नहीं शेर है, सीधा शेर बोल दिया। तो मतलब क्या बहादुरी का हम लोग यहाँ पे ये कर रहे हैं, जैसे माँ ने कहा मेरा चांद आ रहा है, तो चांद सा का नहीं, सीधा कह दिया चांद आ रहा है, तो इस तरह चीज को इस्तिआरा कहते हैं। तो इसी के साथ तुम्हारा ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं मुहावरे के ऊपर, जो अगेन हमारा पांच मार्क्स का है मुहावरे, और मुहावरे का हमने हम लोग यहाँ पे तीन चार ही पांच छह मुहावरा डिस्कस करेंगे। उसके बाद मुहावरे की एक ये वीडियो बना चुका हूं मैं, तुम ये वीडियो देख लोगे ना, इसमें 90 टू 95 मैं मुहावरा और उसका मीनिंग, उसका इस्तेमाल सब कुछ बताया हूं अच्छे से, जैसे यहाँ पे बता रहा हूं। तो इसी तरह से ना उस वाली वीडियो को देख लेना, क्योंकि अगर ये तो one shot है ना, इसमें अगर सारा डाल देते तो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती, तो इसलिए बस समझाने का है कि तुम्हारा एक रिवीजन के तौर पर ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक। तो मुहावरे क्या है, आंखें बिछाना मतलब ज्यादा खातिर करना, आंखें बिछाना मतलब ज्यादा खातिर करना। तो इसका इस्तेमाल क्या होगा, अच्छे लोग घर आए मेहमान के लिए आंखें बिछा देते हैं, अच्छे लोग घर आए मेहमान के लिए आंखें बिछा देते हैं। नेक्स्ट मुहावरा इसी तरह से देख लो, अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, तो क्या अपनी तारीफ आप करना, अपनी तारीफ खुद करते रहना। इसका इस्तेमाल क्या होगा, इन दिनों जिसे देखो अपने मुंह मियां मिट्ठू बन रहा है। नेक्स्ट मुहावरा देख लो, जैसे कि बाल की खाल निकालना, तो इसका मानी क्या है, बहुत ज्यादा गहराई में जाना, बहुत ज्यादा डीप जाना, ठीक। इसका इस्तेमाल क्या है, बाज वकील अपने बहस में बाल की खाल निकाल देते हैं। वक-, वकीलों का काम क्या होता है, बाल की खाल निकालना, एकदम डीप में जाकर चले जाते हैं, तो बाज वकील अपनी बहस में बाल की खाल निकाल देते हैं। नेक्स्ट मुहावरा क्या होगा, पाला पड़ना यानी वास्ता पड़ना, मतलब सामना पड़ना। तो इसका इस्तेमाल क्या होगा, अभी उसे पाला नहीं पड़ा वरना आटे दाल के भाव मालूम हो जाता। ये भी एक सेंटेंस में भी एक अलग मुहावरा घुसा दिए, लेकिन अभी उसे पाला नहीं पड़ा मतलब कि उसे वास्ता नहीं पड़ा, इसका मीनिंग यही समझ लो ना, ठीक। जैसे मुहावरा है फूक फूक कर कदम रखना, क्या मतलब एहतियात बरतना, ऐसे फूक करके ऐसे कदम रख रहे हैं, फूक फूक कर मतलब एहतियात बरतना। जैसे इस्तेमाल क्या होगा, अभी तुम तिजारत में नए नए हो, फूक फूक कर कदम रखो, अभी तुम बिजनेस में नए नए हो यार, फूक फूक कर कदम रखो, ऐसा नहीं कि एक बार में पूरा लुटा दिए बिजनेस। नेक्स्ट मुहावरा क्या होगा, चार चांद लगना, जैसे कि शान शौकत में इजाफा होना, शान शौकत में इजाफा होना। जैसे इस्तेमाल क्या होगा इसका, कश्मीर से वापसी पर उसके हुस्न में चार चांद लग गए, कश्मीर से वापसी पे उसके हुस्न पे चार चांद लग गए, ऐसा क्या हुआ कश्मीर में हम। देखो इसी के साथ हम लोग मुहावरा को निपटाते हैं, क्योंकि हमारा मुहावरा बताया ना उस वाले वीडियो में बहुत सारा डाल दिया हूं, तो यहाँ पे उतना ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, ramooz okaf, जो हमारा दो मार्क्स का आने वाला है। तो ramooz okaf का डेफिनेशन क्या होता है, तो ramooz okaf कलाम या जुमले के एक दूसरे से अलग समझने और जुदा करने के लिए जो अलामत इस्तेमाल की जाती है उन्हें ramooz okaf कहते हैं। जैसे कि तुम ही देखो फुल स्टॉप, कोई एक पूरे एक मजमून में, कोई एक पूरे एसे में, कोई एक पूरे आर्टिकल्स में full stop, comma, question mark, इस तरह की चीज यूज होता है ना, इसी को ramooz okaf बोलते हैं, जो इंग्लिश में पंक्चुएशन बोलते हैं। जैसे इसका इस्तेमाल देखो क्या होता है, जैसे ठहरो मत जाओ, एक वर्ड है ठहरो मत जाओ, कि दो मतलब लिए जा सकते हैं। जैसे क्या क्या, ठहरो के बाद अगर हम लोग कॉमा लगा देंगे ना, ठहरो मत जाओ, ठहरो मत जाओ, मतलब हम लोग रुकने के लिए कह रहे हैं, ठीक।
और यहाँ पे अगर यहाँ पे ऐसे लगा दिए ठहरो मत जाओ, अगर हम लोग ठहरो मत के बाद कॉमा लगा देंगे, ठहरो मत जाओ, मतलब एक मिनट नहीं रुको भागो अभी, तो ठहरो मत जाओ, ऐसा हो गया, मतलब एक कॉमा के इधर इधर से पूरा मीनिंग चेंज हो गया। तो एक अलामत के आगे पीछे करने से पूरा मतलब तब्दील हो जाता है, पूरा मतलब तब्दील हो जाता है। इसीलिए ramooz okaf की इंपॉर्टेंस तुम्हें पता चल गई। तो देखो ramooz okaf है ना, यहाँ पे मैं यहाँ पे इस तरह से ramooz okaf का जो साइन होता है उसका Urdu होता है, उसका इंग्लिश होता है, यहाँ पे रख दिया हूँ। लेकिन ramooz okaf के बारे में अगर तुम्हें थोड़ा सा और डिटेल्स में देखना है ना, तो ramooz okaf के ऊपर ये वाली वीडियो बना दिया हूँ। देखो तुम्हें ये वाली वीडियो देखना ही पड़ेगा। अगर जो जो चीज आ रहा है, कम से कम सकता, वक्फा, राब्ता, तफसीला, खत्मा, नदाया, फिजाया, इस तरह का चीज देख लेना उस वाली वीडियो में। यहाँ पे देखते हैं सकता का ऐसा होता है, इसको इंग्लिश में कॉमा बोलते हैं, वक्फा इस टाइप का साइन होता है, इसको इंग्लिश में सेमी कॉलन बोलते हैं, राब्ता, राब्ता बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया क्वेश्चन में, उसको कोलन बोलते हैं, ऐसा ऐसा ऊपर ऊपर दो डॉट होता है ना, तफसीला कोलन एंड डैश, खत्मा जो फुल स्टॉप होता है, सवालिया, देखो Urdu में फुल स्टॉप है ना, ऐसे डैश की तरह होता है, तो इसको है ना इस तरह से डैश वैश मत लिख देना, इसको खत्मा ही बोलेंगे, ठीक। सवालिया, सवालिया साइन ऑफ इंट्रोगेशन हो गया, नदाया फिजाया साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन हो गया, अलामत तगय्युर ऑब्लिक को बोल दिए, कौसीन क्या हो गया, ब्रैकेट को कौसीन बोल दिए, और इन्वर्टेड कॉमा को वावीन बोल दिए। इसका ध्यान रखना, इसका यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी खींच लो, बाद में यहाँ पे देखते भी रहना कि क्या होता है कैसा होता है। और इसके साथ हम लोग अब लास्ट टॉपिक पे आते हैं, यानी शायरी इस्तिलाहात पे, यानी पोएटिक डिवाइसेस पे आते हैं। तो ये हमारा अगेन तीन मार्क्स का होने वाला है, तो इसकी भी इंपॉर्टेंस बहुत है। तो मिसरा किसे कहते हैं, सबसे पहले देखते हैं मिसरा किसे कहते हैं। देखो शेर के दो हिस्से होते हैं, शेर जो होता है ना उसके दो हिस्से होते हैं। जैसे ये दो लाइन है ना, दो लाइन मिलके एक शेर बनता है, लाइन समझ लो ना, उसी को मिसरा बोलते हैं। हर हिस्से मिसरा कहलाता है, हर हिस्सा मिसरा कहलाता है। शेर के दो हिस्से होते हैं, हर हिस्सा मिसरा कहलाता है। पहले मिसरे को मिसरा औला और दूसरे मिसरे को सानी कहते हैं। जैसे क्या, असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता। तो असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता, ये टोटल मिला के एक शेर है। और इसमें असर उसको जरा नहीं होता, यहाँ से यहाँ एक मिसरा है, रंज राहत फिजा नहीं होता, ये एक मिसरा है। तो इसमें असर पहला, असर वाला जो लाइन है वो पहला मिसरा है, रंज वाला जो लाइन है वो दूसरा मिसरा है। तो मिसरा क्लियर हो गया ना, मिसरा किसे कहते हैं। तो अब लोग समझ गए शेर किसे कहते हैं। शेर मैं बता ही दिया इसी वाले में, बेहतरीन अल्फाज को बेहतरीन इस्तेमाल को शेर कहा जाता है। जैसे शेर के सतर मिसरा कहलाता है, एक शेर में दो मिसरे होते हैं, एक शेर में दो मिसरे होते हैं। जैसे असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता, तो ये टोटल एक शेर है। इसमें कितना मिसरा है, तो दो मिसरा है, दोनों मिसरे मिलकर एक शेर बने, ठीक। तो अब हम लोग देखते हैं Radeef किसे कहते हैं। तो Radeef है ना वो मुस्तकिल कलीमा या कलमात जो अशआर के आखिर में बार बार आता है। शेर तुम्हें पता चल गया ना शेर किसे कहते हैं, हाँ, तो अशआर के आखिर में बार बार आता है ना, उसे Radeef कहते हैं। जैसे असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता, तो इसमें नहीं होता, नहीं होता, इस चीज को Radeef बोलते हैं। जो लास्ट में यूज होता है ना, एकदम नहीं होता, जो आखिर में बार बार आता है उसे Radeef बोलते हैं, ठीक। इसमें नहीं होता, नहीं होता Radeef है। तो Qafiya किसे बोलते हैं, तो वो हम वजन और हम आवाज अल्फाज, मतलब सेम वेटेज का आवाज होगा, मतलब हम एकदम आइडेंटिकल नहीं होगा। जैसे नहीं होता, नहीं होता एकदम आइडेंटिकल था ना, तो इसमें एकदम सेम वर्ड यूज नहीं होगा, लेकिन उसका टेम्परामेंट, उसको बोलने में ना एक ही जैसा फील होगा। जैसे वो हम वजन और हम आवाज अल्फाज जो अशआर के आखिर में, लेकिन Radeef से पहले, अशआर के तो आखिर में आता है लेकिन Radeef, Radeef से पहले आता है, क्योंकि Radeef सबसे एंड में आता है, नहीं होता सबसे एंड में, तो उससे जस्ट पहले जैसे जरा और फिजा, इस लेकिन Radeef से पहले आता है उसे कहते हैं। जैसे असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फिजा नहीं होता, तो इसमें नहीं होता सर जस्ट पहले कौन सा वर्ड यूज हो रहा है, जरा और फिजा। देखो बोलने में तो एक जैसा लग रहा है जरा फिजा, तो ये एकदम आइडेंटिकल तो नहीं है, लेकिन हम वजन अल्फाज है, हम वजन और हम आवाज अल्फाज है, तो इसी चीज को है ना Qafiya बोलते हैं। जैसे कि इसमें जरा और फिजा Qafiya है, तो तुम Radeef समझ गए, Qafiya समझ गए किसे कहते हैं, तो अब तुम्हारे लिए Matla समझना ईजी होगा। Matla किसे कहते हैं? गजल या कसीदे का फ-, पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम Qafiya और हम Radeef हो, हम Qafiya और हम Radeef होना मैंडेटरी है। हम Qafiya समझ गए ना कि जरा फिजा वाला हम Qafiya हो गया, और हम Radeef नहीं होता, नहीं होता, ये सब Radeef हो गया। तो मित-, मत-, गजल या कसीदे का पहला शेर जो होता है ना, फर्स्ट लाइन ऑफ द गजल, उसी को Matla बोलते हैं। असर उसको जरा नहीं होता, रंज राहत फजा नहीं होता, अगर ये फर्स्ट लाइन है पोएम का तो इसे Matla बोलते हैं। जैसे कि तुम अगर सुने होगे, जैसे, अम, जैसे होता है ना जश्न रेख्ता वगैरह, तो उसमें होता है कि आज इस गजल का Matla मैं इस बयान करती हूँ, Matla बयान करता हूँ, Maqta है यह गजल का, तो इस तरह से यूज होता है। तो हुस्न Matla किसे कहते हैं अब समझते हैं। पहले शेर को Matla कहा जाता है, और अगर दूसरा शेर भी Matla के तर्ज पर हो, देखो पहला first line of the poem को Matla कहा जाता है, तो Matla ही के जैसा अगर तीसरा और चौथा लाइन भी हो गया ना, जैसे कि ये देखो दो लाइन हो गया ना, असर उसको जरा नहीं होता, रंज रात फिजा नहीं होता, और समझ लो तीसरा और चौथा लाइन भी है ना सेम इसी टाइप का होता है, जिसमें हम Qafiya और हम Radeef वर्ड यूज होता, तो उसे हुस्न Matla कहते हैं। जैसे इसी तरह जो ना उस बात ने एतबार किया, मेरी वफा ने मुझे खूब शर्मसार किया, तो यहाँ पे खू-, अ, एतबार किया, शर्मसार किया, तो ये दोनों मतलब कि हम Qafiya हम Radeef है। उसके बाद फिर थर्ड लाइन देखो, हंसा हंसा के शबो वसल अश्कबार किया, अश्कबार किया। देखो यहाँ पे भी अब सेम जैसा तुम्हें सुनने में मिल रहा है ना, यहाँ पे हम Radeef है, ठीक, किया किया, तसल्लियां मुझे दे दे के बेकरार किया, एतबार किया, शर्मसार किया, अश्कबार किया, करार किया, बेकरार किया, तो यहाँ पे सारा का सारा हम Qafiya और हम Radeef है, तो इसको हुस्न Matla कहते हैं। तो इसी टाइप का Matla के जैसा अगर तीसरा और चौथा भी लाइन आ गया ना, तो उसे हुस्न Matla कहते हैं। तो ये समझ गए हुस्न Matla किसे कहते हैं। तो अब समझते हैं Maqta किसे कहते हैं। Maqta किसे कहते हैं? गजल या कसीदे का आखिरी शेर। देखो वो first line of the poem था Matla, और Maqta क्या है, last line of the poem. गजल या कसीदे का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस यानी अपना नेम इस्तेमाल करता है, जैसे कि काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तो इस शेर में गालिब, गालिब अपना तखल्लुस यूज किए हैं, तो इसमें क्या हो गया, इसको Maqta कहेंगे। Last line of the poem में ही शायर लोग ना अपना नेम यूज करते हैं, इसी को Maqta कहते हैं। काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती, यह गजल कसीदे का आखिरी शेर है और इसमें शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया, तो इसलिए क्या है, गजल का Maqta है, ठीक। तो अब समझते हैं कि बंद किसे कहते हैं। बंद तो किसी भी नज्म या दो से ज्यादा मिसरे को मजमुआ बंद कहा जाता है। देखो जो पूरा जो शेर होता है ना, जैसे कि एक लय में चलते जाता है, उसके बाद उसका रा-, Radeef Qafiya जो थोड़ा सा चेंज होता है, तो फिर दूसरे पैरा में हम लोग चेंज कर देते हैं। तो अगर एक पैरा जो कंप्लीट होते जाता है ना, जैसे कि उसका सारा मिसरा एकदम मिलते जाता रहता है, तो उसे बंद कहते हैं। जैसे कि कासिद सबा के दौरे बरतरफ मुंह उठाकर, बर को दश्त को भी कहते यूं सुनाकर, बान सब जोड़े पहनो बरदम नहा नहा कर, कोई दम को मेघ राजा देखेगा सबको आकर। तो यहाँ पे सारा में Radeef Qafiya एक टाइप से यूज हो रहा है, तो ये पूरा क्या होगा, ये एक बंद होगा, ठीक। इस शेर का, इस नज़म का एक बंद है, ठीक। दूसरे से, दो से ज्यादा मिसरे को, मजमुए को बंद कहा जाता है। तो बंद उतना नहीं पूछा जाएगा, ये सब उस एकदम ये जनरल नॉलेज के लिए, ठीक। अब हम लोग देखते हैं बंद भी हमारा हो गया। इसी के साथ हमारा सारा जो ग्रामर का आने वाला था वो हम लोग कंप्लीट कर दिया इतना जल्दी। तो हम लोग का पूरा वन शॉट में course A का ग्रामर कंप्लीट हो गया। तो अब हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस कर लेते हैं, जिससे हमारा होगा कि हाँ यार समझ में आया था, समझ में आया था। तो हम लोग चलो सबसे पहला क्वेश्चन तुम्हारे कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, वो Fail जिसका फाइल मालूम ना हो उसे क्या कहते हैं? जिसका फाइल मालूम ना हो, बंदा का नाम मालूम ना हो, उसे Fail मारूफ कहते हैं, Fail मजहूल कहते हैं, Fail lazim कहते हैं कि Fail नाकिस कहते हैं। देखो Fail मारूफ में है ना, बंदा का नाम मालूम होता है, फाइल मालूम होता है, तो Fail मारूफ उसे कहते हैं। और Fail lazim में है ना, मफूल मालूम नहीं होता है। मफूल क्या हो गया, जैसे अली ने खत लिखा, मैं खत मालूम नहीं होगा कि खत का कोई यूज, यूज ही नहीं होगा, मफूल नहीं मालूम होगा तो उसे Fail lazim बोलते हैं। लेकिन इसमें फाइल पूछ रहा है, तो फाइल किसमें नहीं मालूम है, Fail मजहूल में। तो हमारा क्या होगा, ऑप्शन बी होगा, Fail मजहूल। इसी के साथ हम लोग अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें से राब्ता का निशान कौन सा है, इसमें से राब्ता का निशान कौन सा है? राब्ता तुम्हें बताया था, राब्ता कोलन को बोलते हैं। कोलन का निशान कौन सा है ये तो पता ही होगा ना, option A B C D कौन सा लग रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी होगा कोलन का। इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। और ये वाला जो क्वेश्चन है ना, इस बार का जो सैंपल पेपर आया था ना, उसमें ये क्वेश्चन दिया हुआ था। क्वेश्चन देखते क्या है, वो Fail जिसका असर फाइल तक ही महदूद रहे, मफूल पर असर ना डाले, क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है Fail lazim कहलाता है, ऑप्शन बी है Fail मुताद्दी कहलाता है, ऑप्शन सी है Fail मारूफ कहलाता है, ऑप्शन डी है Fail मजहूल कहलाता है। देखो क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ो, फाइल तक ही महदूद रहे, मफूल पर असर ना पड़े, तो इसका क्या मतलब होगा? मफूल यहाँ पे नहीं शो होता है, मफूल नहीं किसमें नहीं शो होता, अभी अभी जस्ट बताया हूं, Fail lazim में मफूल का यूज ही नहीं होता, मफूल उसमें नहीं होता, फाइल तक ही महदूद रहे, मफूल पर असर ना पड़े, इससे क्या ऑप्शन ए है Fail lazim. जैसे ना वर्ड को है ना थोड़ा सा घुमा फिरा के सेंटेंस दे देगा, फाइल तक ही महदूद रहे, मफूल पर असर ना डले, तो तुम्हें लगेगा ऐसा कौन सा था, पढ़े ही नहीं थे। तो बस थोड़ा सा दिमाग लगाना, कॉमन सेंस की बात है, Fail lazim है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किस सनत का इस्तेमाल किया गया है? ये जो नीचे शेर दिया रहेगा इसमें किस सनत का इस्तेमाल किया गया है? नाजुकी उसकी लब की क्या क्या है, पंखुड़ी या गुलाब की सी है, बहुत अच्छे से बताया हूं। किस सनत का है? सनत Talmeeh, सनत तजाद, सनत मुबालगा, सनत Tashbeeh. तो लब को पंखुड़ी की गुलाब से Tashbeeh दी गई है, तो यहाँ पे क्या होगा, सनत Tashbeeh होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इसमें भी हमें बताना है किस सनत का इस्तेमाल किया गया है, इसमें बताना है किस सनत का इस्तेमाल किया गया है। जैसा कि क्या है, हम लोग शेर पढ़ते हैं, तो हम लोग अब शेर पढ़ते हैं, ना नमरूद को क्या गुलजार, दोस्त को यूं बचा लिया तूने। तो यहाँ पे मैं क्या बताया था, नमरूद यूज हुआ, नमरूद से बताया था ना, नमरूद, शद्दाद, हमान, फिरौन, इस टाइप का यूज आएगा। कोई पुराना किस्सा, कोई मजहबी किस्सा, इस टाइप का चीज तुम्हें पूरा समझ में आ जाएगा। तो नमरूद इस टाइप का क्या बताया था, सनत मुबालगा, सनत तजाद, सनत Talmeeh, सनत तकरार। देखो तकरार तो परे नहीं है, मुबालगा परे नहीं है। अब तजाद, तजाद क्या होता है, जो जस्ट अपोजिट एंटोनियम वाला चीज होता है ना, हाँ, उसे सनत तजाद कहते हैं। यहाँ पे Talmeeh बोलते हैं, सनत Talmeeh, जिससे कोई पुराना किस्सा कसीदा यूज याद होता है ना, उसे सनत Talmeeh बोलते हैं। तो जैसे कि नमरूद, फिरौन, इस टाइप का वर्ड यूज होगा, खिज्र, तो इस टाइप से समझ लेना सनत Talmeeh होगा। तो इसी के साथ तुम्हारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया। कितना क्वेश्चन तुम्हारा सही आंसर कमेंट किया उसका कमेंट करके जरूर बताना ये वीडियो कहां से देख रहे हो। और कुछ भी अभी भी तुम्हें डाउट हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। फिर मिलते हैं किसी अच्छे से वीडियो में, अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर देना। मिलते हैं फिर, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज।